अगर आप यूपी के शहर में शादी का प्लान बना रहे हैं, वो भी जनवरी से मार्च के बीच, तो जरा ठहरिए, कहीं ऐसा ना हो कि सब तैयारियां धरी की धरी रह जाएं और शादी की डेट ही कैंसिल हो जाए। जी हाँ, यूपी के CM Yogi Adityanath के एक फरमान ने सबको चिंता में डाल दिया है। ये तो सबको पता है कि देव उठने के बाद शादियों का सीजन शुरू हो जाता है, लेकिन उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने प्रयागराज वासियों को झटका दे दिया है। दरअसल योगी सरकार ने इस सीजन में होने वाली शादियों पर रोक लगा दी है। बता दें कि सीएम योगी ने यह फरमान 2019 में लगने वाले कुंभ में प्रमुख स्नानों के मद्देनजर सुनाया है। इसके तहत लोगों ने मन चाहे Marriage हॉल व गेस्ट हाउस में पहले से ही एडवांस रुपए देकर बुकिंग कर ली है, लेकिन प्रयागराज शहर में स्थिति चिंताजनक बन गई है। योगी सरकार के फरमान ने यहाँ लोगों को गहरी चिंता में डाल दिया है। यूपी सरकार द्वारा जारी शासनादेश में अगले वर्ष 2019 में लगने वाले कुंभ में प्रमुख स्नानों के मद्देनजर वहां होने वाली शादियों पर रोक लगा दी गई है। यूपी सरकार ने अपने आदेश में कहा है कि अगले साल जनवरी, फरवरी, मार्च में होने वाले कुंभ मेले के प्रमुख स्नानों के दौरान एक दिन पहले और एक दिन बाद शादी समारोह नहीं होंगे। यह आदेश प्रयागराज के सभी Marriage हॉल को दिए गए हैं, जिसमें उस टाइम की सारी बुकिंग कैंसिल करने की बात कही गई है। आपको बता दें कि कुंभ में जनवरी माह में मकर संक्रांति और पौष पूर्णिमा स्नान है, जबकि फरवरी में मौनी अमावस्या, वसंत पंचमी और माघी पूर्णिमा का स्नान है। वहीं मार्च माह में महाशिवरात्रि का स्नान होगा, जिसमें करोड़ों श्रद्धालु संगम में डुबकी लगाकर मोक्ष की कामना करेंगे। प्रयागराज शहर में सैकड़ों Marriage हॉल व गेस्ट हाउस हैं। सरकार के इस आदेश के बाद जिनके घरों में शादी है वहां हड़कंप मच गया है। लोग परेशान हैं क्योंकि उन्होंने शादी की तैयारी के चलते गेस्ट हाउस व होटल भी बुक करा दिए हैं। होटल मालिकों को रुपए दे दिए गए हैं। होटल द्वारा बुकिंग कैंसिल करने पर लोग उनसे लड़ने पर उतारू हो गए हैं। वहीं होटल संचालकों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उन्हें रुपए वापस करने पड़ रहे हैं। पटना से बिफोर प्रिंट की रिपोर्ट। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।